हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे से होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Tahweel Al Rajhi Bank में अगर आपको न्यू beneficiary add करना चाहते हैं, कोई न्यू बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए, तो आप कैसे करिएगा। दोस्तों आप कोई नया अकाउंट ऐड करने के लिए आप बैंक जाते होंगे उसे ऐड कराने के लिए, लेकिन दोस्तों आज मैं आपको जो बताऊंगा आप उसे अपने मोबाइल से ही घर बैठे आराम से ऐड कर सकते हैं और पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए और देरी नहीं करते, शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं आया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल के आइकन पर क्लिक कर सेटिंग को ऑल में कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा आप लोगों के लिए इसी तरह का इंटरेस्टिंग यूजफुल वीडियो लेकर आते रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों अभी आपको मैं ले चलता हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन पर और मैं आपको बताऊँगा कि आप कैसे Tahweel Al Rajhi Bank में न्यू beneficiary को ऐड करके आप उसे पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं।
ओके, अभी मैं अपना Tahweel Al Rajhi Bank application open करके इसे लॉगिन कर लेता हूँ। दोस्तों Tahweel Al Rajhi application open हो जाने के बाद आपको यहाँ ट्रांसफ़र के ऑप्शंस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको इस थ्री लाइन के ऑप्शंस पर क्लिक करना है। देखें यहाँ पर आपको मिलेगा ऐड न्यू beneficiary का ऑप्शन, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपको इंटरनेशनल ट्रांसफ़र टू बैंक इस ऑप्शंस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको पहले अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं इंडिया से हूँ तो मैं यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसी तरह से आपको भी अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद अगर आपका बैंक का स्विफ्ट कोड है तो आप इसे सेलेक्ट करें, अदरवाइज़ अगर आपका बैंक का स्विफ्ट कोड नहीं है तो फिर आप आईएफएससी कोड सेलेक्ट कर लें। तो मैं यहाँ पर अभी आईएफएससी कोड सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना बैंक का आईएफएससी कोड इंटर करना है इस तरह से। अब इसके बाद आपको यहाँ पर अपना बैंक सेलेक्ट करना है। जैसे कि मेरा एचडीएफसी बैंक है तो मैं यहाँ पर एचडीएफसी बैंक सेलेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों बैंक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप बैंक का ब्रांच नेम देख सकते हैं। इसके बाद आपको करेंसी सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं इंडिया से हूँ तो यहाँ पर मैं इंडियन रुपी सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसी तरह से आपका भी कंट्री का करेंसी दिखेगा तो आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद ट्रांसफ़र टाइप पर क्लिक करें। यहाँ पर आपको एनईएफटी अकाउंट पर क्लिक करके ओके कर देना है। ये सारा डिटेल सबमिट करने के बाद अब आप नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर इंटर करना है। फिर दोबारा से अकाउंट नंबर इंटर करें कंफर्म करने के लिए। इसके बाद beneficiary का नेम टाइप कर दें, first name and second name. फिर इसके बाद beneficiary का नेशनलिटी सेलेक्ट कर लें।
और दोस्तों जैसे कि मैं इंडिया से हूँ तो यहाँ मुझे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है केरला और नॉट केरला। तो अगर आप भी इंडिया से हैं और अगर आप केरला से हैं तो आप केरला सेलेक्ट करें, या फिर अगर आप केरला से नहीं हैं तो फिर आप नॉट केरला सेलेक्ट कर लें। तो मैं यहाँ पर नॉट केरला सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये सारा डिटेल सबमिट करने के बाद दोस्तों अब आपको सेव पर क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ पर अपना बेनिफिशरी का अकाउंट डिटेल्स देख सकते हैं। अगर कुछ गलत हो गया, अगर आप कुछ एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप क्लिक करके इसे एडिट कर सकते हैं। तो चलिए मेरा बेनिफिशरी डिटेल सब कुछ सही है तो मैं यहाँ पर ही सेव पर क्लिक कर देता हूँ। सेव पर क्लिक करने के बाद आपके Tahweel Al Rajhi के रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर कर दें। ओटीपी इंटर करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करें। दोस्तों इस तरह से आपका beneficiary add हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अभी आपका बेनिफिशरी सक्सेसफुल ऐड नहीं हुआ है, कंप्लीट नहीं हुआ है, तो अभी आपको क्या करना होगा, इसके लिए अभी आपको कॉल बैक पर क्लिक करना है। कॉल बैक पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास में Al Rajhi Bank की तरफ से इस तरह से कॉल आएगा, तो आपको कॉल रिसीव करना है।
Jerry. To confirm, press 6. To cancel, press 7.
लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, ये ज़रूरी नहीं है कि आपको बैंक सिक्स नंबर ही कहेगा बेनिफिशरी कंफर्म करने के लिए। वो आपसे कुछ भी नंबर कह सकता है कि इतना नंबर आप दबाइए तो आपका बेनिफिशरी कंफर्म होगा। तो आपको दोस्तों ध्यान से उस चीज़ को सुनना है और जितना नंबर कह रहा है आपको उतना नंबर प्रेस कर देना है। इसके बाद आपका बेनिफिशरी कंफर्म ऐड हो जाएगा। तो चलिए अभी मुझे सिक्स नंबर कहा गया तो मैं यहाँ पर सिक्स नंबर प्रेस कर देता हूँ अपना बेनिफिशरी को कंफर्म करने के लिए।
Beneficiary is activated successfully. Thank you. Goodbye.
नंबर प्रेस करने के बाद फिर आपका कॉल जो है ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाएगा। आइए आप देखते हैं कि मेरा beneficiary add हुआ है या नहीं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि मेरा बेनिफिशरी सक्सेसफुल ऐड हो चुका है। अब मैं चाहूँ तो इसे आसानी से पैसा ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। I hope दोस्तों अभी आप समझ गए होंगे कि आप किस तरह से Tahweel Al Rajhi Bank में कोई न्यू बेनिफिशरी को ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद आप उसे पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको बैंक जाने का कोई ज़रूरत नहीं है। आज के वीडियो में तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दे, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर ले आगे इसी तरह का इंटरेस्टिंग यूजफुल वीडियो देखने के लिए। तो चलिए जल्दी मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तब तक के लिए bye bye and take care.